हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं आशीष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल एक लक्ष्य एकेडमी में। सो दोस्तों, ये हमारा सफ़र है, हमारा प्रयास है आपके संघर्ष से लेकर सफलता की ओर। ठीक है दोस्तों, तो इस सफ़र में हम लोग शुरू कर रहे हैं घटनाचक्र सीरीज़ में पॉलिटी की वीडियो थ्री। ठीक है, इससे पहले हमने पढ़ा था संवैधानिक विकास, जिसमें हमने पढ़ा सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अट्ठारह सौ तिरपन तक। फिर हमने पढ़ा अट्ठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। आज हम शुरू करने जा रहे हैं इसका थर्ड पार्ट, जिसमें कि हम आज पढ़ेंगे संविधान सभा और संविधान निर्माण प्रक्रिया के बारे में। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? संविधान सभा और संविधान निर्माण प्रक्रिया के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे दोस्तों। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। भारतीयों की ओर से संविधान सभा की सर्वप्रथम सबसे पहले जो संविधान सभा की मांग की गई थी वह की गई थी मई 1934 में। याद रखना दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीयों की ओर से संविधान सभा की सबसे पहले मांग कब की गई, तो आपके पास जवाब होना चाहिए मई 1934 में। ठीक है, रांची में स्वराज पार्टी ने की थी। किसने? रांची में स्वराज पार्टी ने मई 1934 में सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग की थी। वर्ष 1934 में ही भारत में संविधान सभा के गठन का विचार एम एन रॉय ने दिया था। किसने? एम एन रॉय। तो ये एक बहुत ही मुख्य व्यक्ति को मान के चलते हैं कि एम एन रॉय ने संविधान सभा का गठन का विचार किया और वही आगे चलकर इस विचार की वजह से संविधान सभा का गठन हुआ भी। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्तर पर पहली बार 1935 में संविधान निर्माण के लिए आधिकारिक रूप से संविधान सभा की मांग की गई। उन्नीस सौ चौंतीस में रांची में स्वराज पार्टी थी। स्वराज पार्टी ने सर्वप्रथम मांग की थी किसकी? संविधान सभा की। लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार संविधान निर्माण के लिए आधिकारिक रूप से संविधान सभा की मांग की। कब? 1935 में। एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव सबसे पहले वर्ष 1942 में क्रिप्स मिशन द्वारा किया गया था। कब? जो निर्माण करने का प्रस्ताव था वह 1942 में क्रिप्स मिशन द्वारा किया गया था। कैबिनेट मिशन योजना, ध्यान रखना, कैबिनेट मिशन योजना 1946 द्वारा भारतीय संविधान सभा का प्रतिनिधिक निर्वाचन के आधार पर गठन किया गया। प्रतिनिधिक निर्वाचन के आधार पर गठन किया गया था। ठीक है, कैबिनेट मिशन की रिपोर्ट, क्या दोस्तों? कैबिनेट मिशन की रिपोर्ट के अनुसार संविधान सभा निर्वाचित होनी थी और प्रांतों का प्रतिनिधित्व जनसंख्या के आधार पर होना था। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना दोस्तों, इनमें से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। सो कैबिनेट मिशन की रिपोर्ट के अनुसार संविधान सभा निर्वाचित होनी थी और प्रांतों का प्रतिनिधित्व जनसंख्या के आधार पर होना था। इसके तहत मोटे तौर पर प्रति 10 लाख व्यक्तियों पर एक प्रतिनिधि के निर्वाचन की व्यवस्था प्रस्तावित थी। 10 लाख व्यक्तियों पर एक प्रतिनिधि। संविधान सभा की कुल सदस्य संख्या कितनी थी? तीन सौ नवासी निर्धारित की गई। कितनी? तीन सौ नवासी, थ्री एटी नाइन। इनमें से दो सौ छियानवे सीटें तो ब्रिटिश भारत को, ब्रिटिश भारत को और तिरानवे सीटें जो देसी रियासत थी उनको आवंटित की जानी थी। दो सौ छियानवे ब्रिटिश भारत को और जो तिरानवे सीटें थी वो देसी रियासतों को आवंटित की जानी थी। ब्रिटिश भारत को आवंटित दो सौ छियानवे सीटों में से दो सौ बानवे सदस्यों का चयन 11 गवर्नरों के प्रांतों और 4 चयन मुख्य आयुक्तों के प्रांतों हर एक में से किया जाना था। ठीक है, याद रखना दो सौ छियानवे में से दो सौ बानवे सदस्यों का चयन तो 11 गवर्नरों के प्रांतों और 4 चयन मुख्य आयुक्तों के प्रांतों से किया जाना था। देसी रियासतों के प्रतिनिधियों का चयन रियासतों के प्रमुखों द्वारा किया जाना था। संविधान सभा के लिए चुनाव, संविधान सभा के लिए चुनाव जुलाई अगस्त 1946 में संपन्न हुआ। कब हुआ? जुलाई अगस्त 1946 में। दो सौ छियानवे सीटों जो कि ब्रिटिश भारत को आवंटित थी उसमें से कांग्रेस को 208, मुस्लिम लीग को 73 और छोटे समूह व स्वतंत्र सदस्यों को 15 सीटें मिली थी। देसी रियासतों ने संविधान सभा में भाग नहीं लिया। ठीक है, तो वहाँ पर दो सौ छियानवे में से 208 तो मिली कांग्रेस को, तिहत्तर मिली मुस्लिम लीग को और बाकी जो इंडिपेंडेंट थे वे 15 सीटें प्राप्त की थी। ठीक है, नेक्स्ट, देसी रियासतों ने इसमें भाग लिया ही नहीं था। सो संविधान, संविधान तथा अप्रत्यक्ष निर्वाचन, संविधान तथा अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। राज्यों की विधानसभाओं का उपयोग निर्वाचक मंडल के रूप में किया गया। जो राज्यों की विधानसभा थी उनका उपयोग निर्वाचक मंडल के रूप में किया गया। यह निर्वाचन वयस्क मताधिकार पर आधारित था। किस पर? वयस्क मताधिकार, जो मैच्योर लोगों ने वोट दिए थे उस पर आधारित था। 1935 का जो अधिनियम था उसके अनुसार मताधिकार कर, शिक्षा एवं संपत्ति के आधार पर सीमित था। मताधिकार कर, शिक्षा एवं संपत्ति के आधार पर सीमित था। 20 नवंबर 1946 को वायसराय ने निर्वाचित प्रतिनिधियों को आमंत्रित किया कि वे 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक में उपस्थित हों। कब? 20 नवंबर 1946 को वायसराय ने सबको बुलावा भेजा, आमंत्रित किया कि आप सब लोग 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक में उपस्थित हों। 9 दिसंबर 1946 को सभा की पहली बैठक में कुल 207 सदस्यों ने हिस्सा लिया। कितने? 207 सदस्यों ने हिस्सा लिया। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? यह क्वेश्चन आता है दोस्तों हमेशा। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो जो संविधान सभा की 9 दिसंबर 1940 को पहली बैठक हुई थी, उसके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया। अस्थायी कौन थे? अस्थायी थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। लेकिन उसके दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को किसको चुन लिया गया था स्थायी रूप से? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। ठीक है, भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा। कितना समय लगा दोस्तों संविधान को बनने में? दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा। इसमें कुल ग्यारह अधिवेशन मतलब कि एक सौ पैंसठ दिन हुए थे। कितने अधिवेशन हुए थे? ग्यारह अधिवेशन। कितने टाइम में? दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन में ग्यारह अधिवेशन हुए थे। कुल अवधि एक सौ पैंसठ दिन की थी। ग्यारहवें अधिवेशन के अंतिम दिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकृत किया गया था। इन 11 अधिवेशनों के अतिरिक्त संविधान सभा पुनः 24 जनवरी 1950 को समवेत हुई, जब सदस्यों द्वारा भारत के संविधान पर हस्ताक्षर किए गए थे। जब सदस्यों द्वारा भारत के संविधान पर हस्ताक्षर किए गए थे। भारतीय संविधान के निर्माण के समय, जब भारतीय संविधान का निर्माण हो रहा था, उस समय Benegal Narasimha Rao, B N Rao, Benegal Narasimha Rao को संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया। किसको किया गया? बेनेगल Narasimha Rao, B N Rao को संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के लोगों द्वारा संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित किया गया। संविधान पूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। संविधान लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। अंगीकृत कब हुआ था? अंगीकृत हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, याद रखना, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत हुआ, लेकिन लेकिन लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। संविधान सभा में कुल महिलाओं की संख्या 15 थी। उनके नाम हैं, उन 15 महिलाओं के नाम दिए गए हैं विजयलक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर, सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, सुचेता कृपलानी, पूर्णिमा बनर्जी, लीला राय, जी दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, रेणुका राय, मालती चौधरी, दक्षयानी वेलायुधन, बेगम एजाज रसूल, एनी मस्करीनी तथा अम्मू स्वामीनाथन। अम्मू स्वामीनाथन। ग्रेनविले ऑस्टिन ने कहा था, किसने? ग्रेनविले ऑस्टिन ने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी। क्या थी? संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस ही भारत। किसने कहा था ये? ग्रेनविले ऑस्टिन ने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत। 2 सितंबर 1946 को जब अंतरिम सरकार का गठन किया गया था, इसमें मुस्लिम लीग के सदस्य शामिल नहीं हुए। अंतरिम सरकार का जब गठन हुआ, कब? 2 सितंबर 1946 को, तो उसमें मुस्लिम लीग के सदस्य शामिल नहीं हुए थे। हालांकि उनके शामिल होने के लिए विकल्प खुला रखा गया था। अंततः आखिर में 26 अक्टूबर 1946 को जब सरकार का पुनर्गठन किया गया, तब मुस्लिम लीग के पांच प्रतिनिधियों को कैबिनेट में शामिल किया गया। जब सरकार का पुनर्गठन किया गया तो मुस्लिम लीग के पांच प्रतिनिधियों को कैबिनेट में शामिल किया गया। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब शुरू करते हैं इसके प्रश्नोत्तर। आइए पहला प्रश्न शुरू करते हैं। एक निश्चित संविधान सभा द्वारा, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। कब या किसके द्वारा? साइमन कमीशन द्वारा, भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा, क्रिप्स मिशन द्वारा या ब्रिटिश कैबिनेट डेलीगेशन द्वारा। तो हम लोग जानते हैं, हमने पढ़ा था अभी, क्रिप्स मिशन द्वारा। क्रिप्स मिशन द्वारा एक निर्वाचित संविधान सभा का निर्माण किया गया था। यह प्रस्ताव सबसे पहले क्रिप्स मिशन द्वारा किया गया था। ठीक है, आइए कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? दस लाख। कितने दोस्तों? दस लाख व्यक्तियों के ऊपर एक प्रतिनिधि, दस लाख व्यक्तियों के ऊपर एक प्रतिनिधि। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री, इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? William Wood, Pethick Lawrence, Stafford Cripps, A P Alexander. तो दोस्तों इसका ऑप्शन है आपका विलियम वुड। विलियम वुड उस कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। ठीक है, कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में भारत पहुंचा था। इस मिशन के सदस्य थे स्टैफोर्ड क्रिप्स अध्यक्ष, पैथिक लॉरेंस भारत सचिव, ए बी अलेक्जेंडर नौसेना मंत्री। ठीक है, कौन थे? स्टैफोर्ड क्रिप्स, पैथिक लॉरेंस और ए बी अलेक्जेंडर। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935, बिल्कुल गलत। क्रिप्स योजना गठन नहीं हुआ था, क्रिप्स योजना में सिर्फ प्रस्ताव रखा गया था। ठीक है, तो यह भी नहीं है। कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत, यह इसका ऑप्शन है, क्योंकि निर्वाचन के आधार पर गठन कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत किया गया था। ऑप्शन आपका सी। आइए नेक्स्ट, 1946, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति थे। जब 1946 में अंतरिम सरकार में जो कार्यपालिका परिषद थी उसके उपसभापति थे कौन? Jawaharlal Nehru, doctor S Radhakrishnan, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad. तो इसका ऑप्शन आपका ए है दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू। 24 अगस्त 1946 को अंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा इस व्यवस्था के साथ की गई कि अंतरिम सरकार 2 सितंबर 1946 को कार्यभार संभालेगी। वायसराय इसमें कार्यपालिका परिषद का पदेन अध्यक्ष था। कौन था? वायसराय। तथा जवाहरलाल नेहरू को उपाध्यक्ष या उपसभापति बनाया गया। ठीक है, आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? ध्यान देना दोस्तों, अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था। C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, doctor S Radhakrishnan और जगजीवन राम। तो कौन सदस्य नहीं था? Option C doctor S Radhakrishnan. Cabinet mission योजना के आधार पर 24 अगस्त 1946 की घोषणा के तहत नवनिर्वाचित संविधान सभा से 2 सितंबर 1946 को भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। इसमें सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री और जगजीवन राम श्रम मंत्री थे, जबकि डॉक्टर एस राधाकृष्णन इस प्रथम अंतिम राष्ट्रीय सरकार के सदस्य नहीं थे। ठीक है, तो राजगोपालाचारी क्या थे? शिक्षा मंत्री, राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री और जगजीवन राम आपके श्रम मंत्री थे। राधाकृष्णन इसमें कोई भूमिका नहीं निभा रहे थे। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। आइए दोस्तों, कथन ए, दो कथन दिए गए हैं दोस्तों। क्या दिए हैं? दो कथन दिए गए हैं, जिसमें वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी। क्या यह सही है? वेवेल का विचार था कि ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। वेवेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी। वेवेल का विचार था कि ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। तो क्या कथन सही है और कारण गलत है, या कथन गलत है कारण सही है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन सी है, कथन तो सही है कि बराबर होता था लेकिन उससे बंटवारा बच जाता, ऐसा मुनासिब नहीं है। अक्टूबर उन्नीस में लॉर्ड लिनलिथगो के स्थान पर विस्काउंट वेवेल वायसराय तथा गवर्नर जनरल नियुक्त किए गए थे। कब? उन्नीस में। वे भारतीय संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के उद्देश्य से मई 1945 में लंदन गए थे। वहां उन्होंने ब्रिटिश प्रशासन के संबंध में ब्रिटिश सरकार से विस्तार से बात की तथा कुछ प्रस्ताव रखे। जून 1945 में उन प्रस्तावों को वेवेल योजना के नाम से सार्वजनिक किया गया। वेवेल योजना के प्रस्तावों में कार्यकारिणी में मुसलमान सदस्यों की संख्या हिंदुओं के बराबर होना, परिषद में वायसराय तथा कमांडर इन चीफ को छोड़कर सभी सदस्यों का भारतीय होना, शीघ्र ही शिमला में एक सम्मेलन का बुलाया जाना तथा युद्ध समाप्ति के पश्चात भारतीयों के द्वारा खुद को संविधान बनाया जाना इत्यादि प्रावधान शामिल थे। वेवेल योजना का उद्देश्य राजनीतिक गतिरोध दूर करना, भारत को पूर्ण स्वशासन की दिशा में आगे बढ़ाना और संवैधानिक गतिरोध दूर करना था। इसका उद्देश्य कहीं से भी हिंदू मुस्लिम एकता को दृढ़ करना नहीं था, जिससे भारत का विभाजन रुक सके। इसलिए सिर्फ कथन सही है लेकिन कारण गलत है। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, भारत के लिए संविधान रचना हेतु, भारत के लिए संविधान रचना हेतु संविधान सभा, संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? ऑप्शन है हमारे पास स्वराज पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी ने, मुस्लिम लीग ने या सर्वदलीय सम्मेलन ने। तो हमने पढ़ा था कि स्वराज पार्टी ने उन्नीस सौ चौंतीस में सबसे पहले संविधान सभा का विचार प्रस्तुत किया था। उसके बाद जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उसने 1936 में आधिकारिक रूप से इसका प्रावधान आगे लेकर आए थे। तो ऑप्शन इसमें हमारा ए रहेगा, स्वराज पार्टी ने 1934 में सबसे पहले इसका प्रस्तुत किया था। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन से कथन संविधान सभा के विषय में सत्य नहीं है? संविधान सभा के विषय में सत्य नहीं है। यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था। यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था। यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। यह बहुदलीय निकाय थी। इसने अनेक समितियों के माध्यम से कार्य किया। पहले मैं आपको दोस्तों इसका एक्सप्लेनेशन क्लियर कर दूं, उसके बाद हम इसके आंसर की ओर चलेंगे। ठीक है, तो ये है इसका एक्सप्लेनेशन। संविधान सभा के गठन के लिए राज्यों की विधानसभाओं का उपयोग निर्वाचक मंडल के रूप में किया गया। किसका किया गया? राज्यों की विधानसभाओं का निर्वाचक मंडल के रूप में प्रयोग किया गया। अतः संविधान सभा अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। जो संविधान सभा थी वह किसका परिणाम थी? अप्रत्यक्ष निर्वाचन का। ठीक है, इसका निर्वाचन वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था। निर्वाचन वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था। तो पहला ऑप्शन ठीक है, दूसरा गलत है। इसका जो संविधान सभा संविधान सभा में अनेक दलों के लोग शामिल थे। संविधान सभा में अनेक दलों के लोग शामिल थे, तो तीसरा भी इसका सही है। इस सभा ने अपने कार्यों का संचालन करने के लिए अनेक समितियों का गठन किया था, ये सही है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला भी सही, दूसरा आप कह सकते हैं कि ऑप्शन अगर बात करें प्रत्यक्ष निर्वाचन परिणाम थी, किसका? प्रत्यक्ष निर्वाचन परिणाम थी, तो ये अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। किसका? अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी। तो इसका दूसरा गलत है, पहला सही है, तीसरा सही है, चौथा सही है। इसमें ऑप्शन में आपका पहला, तीसरा, चौथा नहीं है, तो इसका ऑप्शन आपका टाई हो जाएगा। अगर इसमें ऑप्शन होता वन टू थ्री तो वह ऑप्शन आपका सेलेक्ट होता दोस्तों, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका टाई हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय संविधान सभा के संदर्भ में, भारतीय संविधान सभा के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन से कथन सही हैं? पहला, यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं थी, बिल्कुल सही है, वयस्क मताधिकार पर नहीं थी। यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, ये तो गलत है, नहीं थी। यह बहुदलीय संरचना नहीं थी, गलत है, क्योंकि यह बहुदलीय संरचना थी और यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी, बिल्कुल सही है। तो इसका दोस्तों पहला और चौथा ठीक है, that means ए और डी, तो इसका आपका ऑप्शन हो गया ए। ऑप्शन क्या हो गया? ए, ठीक है। आइए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? पहला, इसने बड़ी संख्या में समितियों की मदद से काम किया, उनमें से प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण थी। उसमें से प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण थी। गलत कथन बताना है तो ये तो सही हो गया। पहली बात है, बहुत सारी समिति बनाई थी। अल्पसंख्यक समुदाय जैसे ईसाई, एंग्लो इंडियन और पारसियों को सभी से में पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया गया, बिल्कुल सही दिया गया था दोस्तों। इसका निर्वाचन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया? नहीं, इसके आधार पर नहीं किया गया। किस आधार पर किया गया? कि जो प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्य द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा इसका निर्वाचन किया गया। ठीक है, तो सी गलत है। इसकी चुनाव प्रक्रिया 1935 के अधिनियम के छठवीं अनुसूची पर आधारित थी। कर, संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता, बिल्कुल सही है। कर, संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता के आधार पर ही मताधिकार हुए थे। तो ऑप्शन क्या हुआ इसको दोस्तों? इसका ऑप्शन आपका हो गया सी। ऑप्शन क्या हुआ? C. Next question number twelve, Bharat के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को ब्रिटिश संसद द्वारा नामित किया गया था, गवर्नर जनरल द्वारा नामित किया गया था, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया था या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग द्वारा चुना गया था। तो दोस्तों ये हमने पढ़ा था कि विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया था। किसके द्वारा? विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया था, इसलिए इनको अप्रत्यक्ष निर्वाचन कहा गया था। तो इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा सी। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारतीय इतिहास के संदर्भ में प्रांतों से संविधान सभा के सदस्य, भारतीय इतिहास के संदर्भ में प्रांतों से संविधान सभा के सदस्य उन प्रांतों के लोगों द्वारा सीधे निर्वाचित हुए थे या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मुस्लिम लोग द्वारा लीग द्वारा नामित हुए थे, प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित हुए थे। तो इसका ऑप्शन आपको दोस्तों सी है कि प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित हुए थे। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? तो हम सब जानते हैं प्रांतीय सभाओं द्वारा। कैसे हुआ था? प्रांतीय सभाओं द्वारा सदस्यों का चुनाव हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? स्थायी पूछा दोस्तों, स्थायी नहीं पूछा। अगर अस्थायी होता तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा होते, लेकिन स्थायी है तो स्थायी में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का नाम आएगा। आइए, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तो हमें पता है जो पहली बैठक हुई थी उसके अस्थायी रूप से डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी ने अध्यक्षता की थी। आइए, भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी किसके द्वारा? भाई उद्घाटन कह लो चाहे प्रथम बैठक की अध्यक्षता कह लो, तो किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी के द्वारा की गई थी। भारत की संविधान निर्मात्री सभा, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे?
भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद, बी आर अंबेडकर, अय्यर या पंडित जवाहरलाल नेहरू? तो इसका ऑप्शन आपका होगा दोस्तों A, doctor Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad. ठीक है, आइए सब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष, स्वतंत्र भारत की, ध्यान रखना, स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? Doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, doctor sorry C Rajagopalachari या के एम मुंशी। तो इसके भी आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे। ठीक है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी। भारतीय संविधान सभा की स्थापना 10 जून 1946, 9 दिसंबर 1946, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास। तो स्थापना की गई थी दोस्तों 9 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की स्थापना की गई थी। ठीक है, आइए नेक्स्ट नेक्स्ट पे चलिए दोस्तों। संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो संविधान सभा का गठन दिसंबर 1946 को हुआ था। कब? दिसंबर 1946 को। भारत के संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब शुरू हुआ? 10 जून 1946, 9 दिसंबर 1946 या 19 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस या 30 जून उन्नीस सौ उनचास? तो 9 दिसंबर 1946 को प्रथम अधिवेशन शुरू हुआ था। आइए नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक अभी हमने पढ़ा 9 दिसंबर 1946 को हुई। ठीक है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। कब? 22 जनवरी 1946 को, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस या 26 जुलाई 1946। बताइए दोस्तों। तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा द्वारा भारत को एक संविधान देने का उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया गया था और उद्देश्य प्रस्ताव को 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था। ठीक है, आगे जो यह उद्देश्य था, उद्देश्य प्रस्ताव था, यही प्रस्तावना का प्रारूप बना, यह ही प्रस्तावना का प्रारूप बना।
ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर 25, संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो अभी पढ़ा हमने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। तारीख बताया था कब रखा था? 13 दिसंबर 1946 को रखा था। ठीक है, आइए 27, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। भारतीय संविधान के निर्माण में संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? भारतीय संविधान के निर्माण से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पंडित नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव का जो संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था, संविधान के निर्माण पर असर था। बिल्कुल। उद्देशिका बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्यों की पूर्ति करती है। ठीक। संविधान को नाराज, संविधान को भारत के लोगों ने आदेशित किया। ठीक। राज्य के मुखिया को लोग प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करते हैं, बताइए। नहीं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा सही है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भारतीय संविधान के तहत राज्य के मुखिया अर्थात राष्ट्रपति, राज्य का मुखिया राष्ट्रपति का निर्वाचन लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता, बल्कि प्रत्यक्ष से जनप्रतिनिधियों के द्वारा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप ये कंफ्यूज ना हो जाएं कि राज्य क्या पूछा है आपसे कि जो राज्य का मुखिया, तो राज्य का मुखिया यानी कि स्टेट का मुखिया, राष्ट्र की बात की जा रही है। किसकी? राष्ट्र की बात की जा रही है। तो राष्ट्र का मुखिया आपका राष्ट्रपति कौन करता है? जो आपके द्वारा प्रतिनिधि जाते हैं वो करते हैं, आप नहीं करते हैं। इसलिए पहला, दूसरा, तीसरा ठीक है, चौथा गलत है। भारतीय संविधान को बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए? कितने हुए दोस्तों? ग्यारह अधिवेशन। ग्यारहवें अधिवेशन के अंतिम दिन, ग्यारहवें अधिवेशन के अंतिम दिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकृत किया गया था। ठीक है, तो 11 अधिवेशनों के अतिरिक्त संविधान सभा दोबारा 24 जनवरी 1950 को समवेत हुई थी, जबकि सदस्यों द्वारा भारत के संविधान पर हस्ताक्षर किए गए थे। तो 11 अधिवेशन और बारहवें में सम्मिलित हुई थी। ठीक है, तो ऑप्शन हो गया इसका सी, ऑप्शन हो गया इसका सी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, 29, भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की सही तिथि को बताइए। तो सही तिथि क्या थी? जब ये 24 जनवरी 1950 को सम्मिलित हुए थे तब, ठीक है? क्योंकि आपको मैंने अभी बताया कि 24 जनवरी 1950 को समवेत हुई थी संविधान सभा पुणे, जबकि सदस्यों द्वारा भारत के संविधान पर हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है? और ये 11 अधिवेशन के अतिरिक्त बात है। अब जब 11 अधिवेशन पहले हो गए और अगले में जाकर हस्ताक्षर किए, that means क्या हुआ कि वह बारहवां अधिवेशन भी उसमें काउंट होगा, ठीक है? नेक्स्ट, भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? तो दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन। कितना? दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा, ठीक है ना? आइए next question number thirty one. दो सूची दी गई हैं दोस्तों, एक तरफ संविधान, एक तरफ क्या लिखा हुआ है, एक तरफ है आपकी संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष, प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य, राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य या संघ संविधान समिति के अध्यक्ष। दूसरी तरफ V T Krishnamachari, Jawaharlal Nehru, K M Munshi, H C Mukherjee, ठीक है। आइए बताते हैं। तो संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष थे कौन दोस्तों? संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष थे वे थे एच सी मुखर्जी। कौन? H C Mukherjee. Next, आपके प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य कौन थे? के एम मुंशी। कौन थे दोस्तों? के एम मुंशी। राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य वी टी कृष्णमाचारी और संघ संविधान समिति के अध्यक्ष, संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। तो इसका ऑप्शन आएगा आपका बी। क्या होगा? बी, ठीक है। आइए नेक्स्ट थर्टी टू, भारतीय संविधान के निर्माण, भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार, हमने पढ़ा था संवैधानिक सलाहकार कौन थे बताइए? B R Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, B N Rao, B N Benegal Narasimha Rao. क्या है? बेनेगल नरसिंह राव। तो कौन थे? Benegal Narasimha Rao, option C. भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था, भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था बी आर अंबेडकर द्वारा, बी एन राव द्वारा, के संथानम द्वारा या के एम मुंशी द्वारा। तो यह किया गया दोस्तों बी एन राव द्वारा। किसके द्वारा? बी एन राव द्वारा। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। उनके द्वारा संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया गया था, जिस पर विचार एवं परिवर्तन करके प्रारूप समिति द्वारा संविधान सभा के समक्ष संविधान का मसौदा प्रस्तुत किया। बी एन राव के मूल प्रारूप में दो अनुच्छेद और तेरह अनुसूचियां थी। याद रखना कि जो प्रारूप तैयार किया था बी एन राव ने, उसमें क्या था? तो दो अनुसूचियां, अनुच्छेद थे और तेरह अनुसूचियां थी। ठीक है, आइए नेक्स्ट, संविधान सभा में भारतीय संविधान संविधान सभा में भारतीय संविधान का तृतीय वाचन का तृतीय वाचन कब प्रारंभ हुआ था? भारतीय संविधान का तृतीय वाचन कब प्रारंभ हुआ था? चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, चौदह नवंबर 1948 को, 25 नवंबर 1948 को, 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो संविधान सभा में भारतीय संविधान का तृतीय वाचन 17 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से लेकर यह से प्रारंभ हुआ था और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक चला। इसलिए जो इसमें विकल्प दिए गए हैं यह कोई सा भी सही नहीं है, तो इसको भी आप टाई कर देंगे। बट याद रखेंगे कि जो संविधान का तृतीय वाचन शुरू हुआ था वह 17 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से प्रारंभ हुआ और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक चला था। शुरू कब हुआ था? 17 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, आइए नेक्स्ट, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था कब? 26 जनवरी 1950 को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, फरवरी 11 1948 को या कोई नहीं। तो हमने पढ़ा था कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण हो गया था, लेकिन 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लोगों ने संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया था। संविधान को अपनाने, उसके पूर्ण होने, पारित होने तथा उसको अंतिम रूप देने की तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही माना जाता है। इसी दिन नागरिकता, अंतरकालीन संसद, अस्थायी और संक्रमणकालीन उपबंध लागू हो गए। तथापि संविधान के शेष उपबंध 26 जनवरी 1950 में प्रभावी हुए। अतः संविधान के पूर्ण रूप से लागू होने तथा पूर्ण रूप से क्रियान्वित होने की तिथि के रूप में 26 जनवरी 1950 को ग्रहण करते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया कब? अभी आपने पढ़ा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत का संविधान किस तिथि को अपनाया गया? कब अपनाया गया? अंगीकृत कब हुआ? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लेकिन अपनाया कब गया? कब अपनाया गया दोस्तों? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। क्या किया गया? अंगीकृत किया गया, अधिनियमित किया गया और आत्मर्पित किया गया। कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। उसके बाद भारतीय संविधान लागू कब किया गया? तो लागू किया गया दोस्तों 26 जनवरी 1950 को। कब? 26 जनवरी 1950 को। आइए, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया, भाई जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूरा हो चुका था, फिर 26 जनवरी तक इसको रोका क्यों? ठीक है, तो क्यों रोका? कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। इस तिथि को 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ किया गया था, या यह एक शुभ दिन था या कोई नहीं? तो दोस्तों इसका ऑप्शन ए सही है, इसका ऑप्शन ए सही है, क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो लाहौर अधिवेशन हुआ था वह दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज्य की घोषणा की गई तथा 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए जाने का संकल्प लिया गया और आज़ादी के पूर्व तक 26 जनवरी को स्वतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता रहा। परंतु भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हो गया और तब से प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया जाने लगा, जबकि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात 26 जनवरी की तिथि को अविस्मरणीय बनाने हेतु भारतीय संविधान को पूर्णतः 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया और तब से प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर 40, भारतीय संविधान को अपनाया गया था कब, किसके द्वारा? संवैधानिक सभा द्वारा, ब्रिटिश सांसद द्वारा, गवर्नर जनरल द्वारा या भारतीय संसद द्वारा? तो भाई संवैधानिक सभा के द्वारा अपनाया गया था। ठीक है, उसके बाद संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को एस सॉरी संविधान को स्वीकृत किया गया कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को।
दोस्तों, हर एंगल से, हर तरीके से सवाल पूछे जाएंगे और हर एक तरीका आपके लिए तैयार किया जा रहा है, बस आपको उसमें अपना साथ देना है, उसके लिए प्रैक्टिस करके, ठीक है। न-, भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अनियम-, अधिनियमित किया गया था? तो संविधान सभा के द्वारा ही तो किया गया था, संविधान सभा के द्वारा ही तो किया गया था। नेक्स्ट, भारत का संविधान अंगीकृत और अधिनियमित हुआ था कब? 26 जनवरी उन्नीस, कब हुआ दोस्तों? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही हुआ था, ठीक है। Next question, B R Ambedkar का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था कब? पश्चिम बंगाल से हुआ था, बम्बई प्रेसिडेंसी से हुआ था, तत्कालीन मध्य भारत से था या पंजाब से था? बताइए। तो इसका जवाब तो आपका होगा बम्बई प्रेसिडेंसी से। क्या होगा? बम्बई प्रेसिडेंसी से। लेकिन अगर इसके बारे में आप एक्सप्लेनेशन मांगे तो मैं आपको बता देता हूँ कि 1946 में जब संविधान सभा के प्रारंभिक चुनाव संपन्न हुए तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को अविभाजित भारत के बंगाल प्रांत के पूर्वी भाग से, पूर्वी भाग से निर्वाचित हुए थे। बाद में, जो कि बाद में पाकिस्तान, पूर्वी पाकिस्तान बन गया था, बाद में यह क्षेत्र पाकिस्तान में चले जाने के कारण डॉक्टर अंबेडकर भारतीय गणराज्य के बम्बई प्रेसिडेंसी के पूना संसदीय क्षेत्र से उपचुनाव में निर्वाचित होकर भारतीय संविधान सभा में सम्मिलित हुए थे। ठीक है, तो विकल्प क्या है? पश्चिम बंगाल। फिर भी वह अभिष्ट विकल्प नहीं हो सकता क्योंकि भले ही डॉक्टर अंबेडकर पूर्वी बंगाल से प्रथमतः निर्वाचित हुए थे, लेकिन अंततः उन्होंने बम्बई प्रेसिडेंसी से निर्वाचित सदस्य के रूप में संविधान सभा में कार्य किया था। ठीक है दोस्तों, आइए next forty five, question number forty five, doctor Bhimrao Ambedkar का जन्म और मृत्यु कब हुई और कहाँ हुई थी? ठीक है दोस्तों, आइए उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ इक्यावन, अठारह सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छप्पन, अठारह सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ इकसठ, अठारह सौ नवासी, उन्नीस सौ इकसठ। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को महू, जो कि मध्य प्रदेश में है, ध्यान रखना कहाँ पर था? मध्य प्रदेश के महू में। कब? 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को। चौदह अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू में हुआ था और मृत्यु हुई थी 9 दिसंबर 1956 को दिल्ली में। 9 दिसंबर 1956 को दिल्ली में। दोस्तों, डेट पूरी याद करना, क्योंकि अब अगर आप एग्ज़ाम देखते हैं तो आपको एक स्पेसिफिक डेट पूछी जाती है, न कि आपसे ईयर पूछा जाता है। तो अब आप हर एक डेट को अच्छे से याद रखें, ठीक है। तो 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को जन्म हुआ और 9 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को मृत्यु हुई, ठीक है। आइए नेक्स्ट, तर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन सा कथन है? पहला, तृतीय गोलमेज सम्मेलन के विचार विमर्श की परिणति भारत सरकार अधिनियम 1935 के पारित होने के रूप में हुई। दूसरा, भारत सरकार अधिनियम 1935 ने ब्रिटिश भारत के सूबों और भारतीय रियासतों के एक संघ पर आधारित ऑल इंडिया फेडरेशन के गठन का उपबंध किया। तो दोस्तों एक्सप्लेनेशन जानते हैं पहले। नवंबर दिसंबर 1932 में लंदन में आयोजित तीसरे और अंतिम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। कब हुआ था तीसरा गोलमेज? 1932 में लंदन में हुआ था, ठीक है। इस सम्मेलन में भारत सरकार अधिनियम 1935 के लिए एक ठोस योजना को अंतिम रूप में पेश किया गया। इसमें ब्रिटिश भारत के सूबों और भारतीय रियासतों के एक संघ पर आधारित ऑल इंडिया फेडरेशन के गठन का प्रावधान किया गया था। तो इसमें वन और टू दोनों विचार सही हैं, इसलिए इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन 47, दो कथन दिए हैं, दो वक्तव्य दिए हैं। पहला, भारत का संविधान देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, इसको एक ग्रहित संविधान कहा जाता है, ठीक है। तो बताइए, भारत का संविधान देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करने में पूर्णतः सक्षम है तथा भावी आवश्यकताओं के मद्देनजर इसमें संशोधन संबंधी प्रावधान भी है। दूसरी ओर इसमें विभिन्न देशों के संविधानों से तथ्य एवं विचार ग्रहण किए गए हैं, अतः इसे एक गृहीत संविधान भी कहा जाता है। इस प्रकार कथन और कारण दोनों ही सही हैं, लेकिन कारण कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं करता, इसलिए इसका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? बी। सत्य दोनों हैं, लेकिन कारण कथन का स्पष्टीकरण नहीं करता है। क्वेश्चन 48, संविधान सभा में संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी। 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी किसने? राजेंद्र प्रसाद ने, जवाहरलाल नेहरू ने, मौलाना आज़ाद ने या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने? तो यह बात कही थी मौलाना आज़ाद जी ने। किसने? मौलाना आज़ाद ने। संविधान सभा में वयस्क मताधिकार विषय पर बहस के दौरान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने वयस्क मताधिकार को 15 वर्षों के लिए स्थगित करने की वकालत की थी, किंतु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जोरदार ढंग से इसे अपनाने के लिए इसका समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन 49, निम्नलिखित में से किसके सुझाव, किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? तो ये विचार थे महात्मा गांधी जी के। किसके? महात्मा गांधी जी के। इन्होंने कहा था कि भाई देखो, जब देश आज़ाद हो जाएगा तो आप लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दो, अब इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन यह भंग नहीं हुआ और आगे चल चलता रहा, आज भी चल रहा है। अपनी राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया में भारतीय संविधान के निर्माताओं ने अल्पसंख्यकों के हितों तथा भावनाओं के महत्व को कम करके आंका है। यह कथन मॉरिस जोन्स का है, हार्डग्रेव जूनियर का है, अलेक्जेंड्रोविच का है या आइवर जेनिंग्स का है? तो दोस्तों ये आइवर जेनिंग्स का कथन है। इन्होंने कहा कि राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया में भारतीय संविधान के निर्माताओं ने अल्पसंख्यकों के हितों और भावनाओं के महत्व को कम करके आंका है। ये आइवर जेनिंग ने अपना विचार बताया था। उनका मानना था कि भारतीय संविधान निर्माताओं ने जो भारतीय संघ में अल्पसंख्यक हितों और भावनाओं के महत्व को न्यूनतम रखने का प्रयास किया है। ठीक है, आइए सेकंड लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, फिर इसको समापन करते हैं इसका। किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? ये तो हमने पढ़ा था, ये हमने जब नोट्स कंप्लीट किए थे तो हमने पढ़ा था कि ये किसने कहा था? ऑस्टिन ने कहा था। किसने? ग्रेनविले ऑस्टिन ने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत। ठीक है, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं थी? तो हमने पढ़ा था पंद्रह महिलाएं थी, उनके नाम भी आपको बताए गए थे। तो दोस्तों ये हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। अब हम अगले लेक्चर में आपके लेकर आते हैं संविधान सभा की प्रमुख समितियां और उनके अध्यक्ष के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो अगले लेक्चर तक के लिए आप लोगों का धन्यवाद, नमस्कार और राम राम।